पहली नजर में तुमने उसे पसंद कर लिया और उसने तुम्हें और इस लवेट फोर साइड को तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंके यार पहली नजर में तो हमें अंटीक चीज़े भी पसंद आ जाती है पर हम उसे घर में रखते हैं दिखावे के लिए बस क्यूंके देर रात तक तुम दोनों धेर सारी बाते करते हो और इसे तुम महबत समझते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंके यार अकेले पन के मारे तो दो अंजान मुसाफिर भी एक दूसरे से बात करी लेते है अर अगर किसी लड़की को देखके वो तुमारा हाथ पकड़ लेती है और किसी लड़के को देखके तुम उसका और इस cute jealousy को तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंके आप परिंदों को पकड़ा जाता है पिंजरों में कैद करने के लोग ना आजाद करने के लिए नहीं बस क्योंके आप तुम दोनों एक दूसरे की बातों को समझ पा रहे हो और इसे तुम महबत कहते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंके याद रखो दो भूके बिकारे भी एक दूसरे की भूक समझ सकते है पर मिटा नहीं सकते अरे अगर तुम anniversary का celebration हर महीने कर रहे हो और इसे तुम महबत कहते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंके दास्ता ने इश्च को बया करने के लिए साल का कोई number नहीं चाहिए होता अरे बस क्योंके तुम उसके Insta Stories का और वो तुम्हारे snap Stories का हिस्सा बन चुकी है और इसे तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंके आर महबत को फिल्टरों के साथ सेव नहीं किया जाता हो उसे बस उसी लम्हें में जिया जाता है हाँ लेकिन लेकिन अगर जिस्मों में उलजने से पहले तुम उसकी जुलफों में उलजना चाहते हो अगर उसके कपड़ों के बेपर्दा होने से पहले तुम अपने सारे राज उसके साम में खोल दिये और उसने भी अपने सारे डर का जिकर तुमारे साम में कर दिये अगर उसका हर आसू तुम्हारे ही कमीस पे बैता हो और तुम्हारे मुसकान की वज़ा उसकी नादानिया ही हो तो शायद शायद नहीं यार यही प्यार है और अगर यह प्यार तुम्हें मिल गया है तो इसे पकड़ लो जगड़ लो गले लगा लो जहां मौका मिले बस इसे कहते रहो कि तुम इसे कितना प्यार करते हो क्योंकि ऐसी मुहबबत से मुलाकात होने में जिंदेगी का एक काफी लंबार सा बीच जाता है